Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ झींगा मछली की रेसिपी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो हमने ये तीन पाव झींगा मछली लिया है। ये मछली हमने बड़ा वाला लिया है, छोटे वाले को नहीं लिया है। देखिए कितना बड़ा बड़ा है ये, आप देख सकते हैं। कई जगह पे इसे प्राउन मछली और ichna machhali के नाम से भी जानते हैं। आपके इधर इस मछली को क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मैंने मछली को साफ कर कर बढ़िया से धो लिया है। तो मछली को मैरिनेट करने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे हल्दी आधा चम्मच और थोड़ा सा नमक। अब इसको हम एक चम्मच के हेल्प से मिला लेंगे। इस मछली को हम कढ़ाई या नॉनस्टिक बर्तन में नहीं बनाएंगे, हम इसे बनाएंगे मिट्टी के बर्तन में, जिससे ये और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। मैंने हल्दी और नमक से बहुत ही अच्छे तरीके से मछली को मैरिनेट कर दिया है। अब मैं चढ़ाऊंगी गैस पे मिट्टी के बर्तन को। उसमें डाल देंगे हम तेल। तेल आप जो भी खाते हो इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैं सरसों के तेल में ही बना के तैयार करूंगी इसे, क्योंकि इससे स्वादिष्ट बहुत ज़्यादा बनता है। तेल को गर्म होने पे हम यहाँ पे मैरिनेट किए हुए मछली को डाल देंगे एक एक कर कर। एक बार में जितना आसानी से आ सके उतना आप डाल दें। इस मछली को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है। तो हम सभी मछली को एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो मेरा एक ही बार में सारे मछली आ चुके हैं, पर आप जितना आसानी से आ सके उतना ही डालें। तो आप देख सकते हैं मछली का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। हमें ज़्यादा लाल नहीं करना, जैसे कि मैंने आपको पहले बोला था, बस इतना ही हमें लाल करना है। तो फ्राई किए हुए सभी मछली को हम एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। सभी मछली को निकालकर मैंने साइड में रख दिया है और उसी बचे हुए तेल में डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा। ये डाल देंगे एक इलायची बड़ी, कूट दिया इसे मैंने, और तीन चार डालेंगे लौंग, दो छोटी इलायची इसे भी मैंने कूट लिया है, और एक डालेंगे स्टार फूल, दो लाल मिर्च। सभी को हम लाल होने तक भून लेंगे। जब आपको लगे मसाले लाल हो चुके हैं तो वहीं पे हम डाल देंगे दो मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ और आठ से दस ये लहसुन की कलियां, इसे मैंने छील के यहाँ पे ऐड कर दूंगी। दोनों को हम एक ही साथ डालेंगे, प्याज और लहसुन को। अब प्याज और लहसुन की भुनाई हमें जब तक करना है जब तक इसका पानी सूख ना जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए। अगर आप मिट्टी के बर्तन में खाना बनाएं तो उसको रेगुलर चलाते रहें, वरना वो नीचे से चिपक कर जल सकता है। इस बात का ध्यान जरूर रखें आप। तो प्याज लाल हो चुका है, हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक टमाटर की प्यूरी। ये एक बड़े साइज का टमाटर है, उसे मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है।
प्याज और टमाटर को हल्का भूनने के बाद हम यहीं पे सारे मसाले भी ऐड कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने प्याज और टमाटर की भी हल्की भुनाई कर ली है। तो यहीं पे हम डालेंगे मसाले। आधा चम्मच डालेंगे हम हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपने हिसाब से डालें, एक चम्मच धनिया पाउडर, फ्रेश कुटा हुआ काली मिर्च और जीरा और स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पे हम डाल देंगे कलर के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। साथ में हम डाल देंगे यहाँ पे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हमें मसाले की भुनाई करना जब तक जब तक मसालों का कच्चापन न चला जाए। पर हाँ, मसाले जल न जाए इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे। पानी को डाल के हम मसाले की भुनाई करेंगे। गाइस, अगर आप ये वीडियो इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो हमारे पेज को फॉलो ज़रूर करें। इस रेसिपी को मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताई हूँ और इस तरीके से आप ये मछली बनाओगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होगा। एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि मसालों को हमें भूनने वक्त गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है। तो आप देख सकते हैं मसाले भुन चुके हैं और साइड से देखिए तेल भी छोड़ दिया है। सारे तेल ऊपर आ चुके हैं। मसाले बहुत ही अच्छे तरीके से भुन गए तो यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे जितनी हमें ग्रेवी चाहिए। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे एक गिलास भर के पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी डाल के हम बढ़िया से इसमें उबाल आने देंगे। ग्रेवी बहुत ही अच्छे से उबल जाने के बाद ही हम मछली को ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी में अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है। तो यहाँ पे हम फ्राई किया हुआ फ़िश ऐड कर देंगे। सभी को ग्रेवी में मिलाकर हम इसे ढककर पकाएँगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो हमारे मछली में भी आ जाए। अब हम इसे पाँच मिनट तक ढककर पकाएँगे। तो देखिए, मैं पाँच मिनट के बाद चेक कर रही हूँ कितना बढ़िया कलर आया हमारे मछली में और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है ये। अब हम दो मिनट के लिए गैस को बिल्कुल लो करके इसे ढककर और पकाएँगे। तो दो मिनट के बाद मैं चेक करूँगी। अब जाके पूरे तरीके से हमारी झींगा मछली तैयार हो चुकी है खाने के लिए। हम लो फ्लेम पे इसलिए मछली को ढककर रखे थे दो मिनट के लिए क्योंकि हम मछली को फ्राई करते वक्त अच्छे तरीके से लाल नहीं किए थे और मछली में जो भी कसर रह गया होगा वो धीमी आंच में पक जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रेवी बन के तैयार हुई है, कितना बढ़िया लग रहा है हमारा मछली देखने में। और आप इसकी ग्रेवी भी देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है ये। ये देखिए, तो बस अब यहीं पे हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता। तो अब हम मिला देंगे सभी को बढ़िया से। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा फिश देखने में। तो ये सब सर्व करेंगे खाने के लिए। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, कलर तो इसमें दिख रहा है उभर कर, वो मिट्टी के हांडी में तो कलर पता ही नहीं चल रहा।